मेरा इतना कष्ट है भाई, हम दिन भर यही करते रहते हैं। आज का दिन हमको कुछ बिकता और ऐसे कर दिए लोगों ने।
देखिए ये खड़ा खड़ा है नूरानी 505 लेके लेके। क्या करे? एक आदमी एकरे पी ले अब। कायदे से यहाँ का प्रशासन एक्शन ले, दो चार दस लोगों को उठाए, पकड़ के सोटे, उसके बाद बताएगा नाम। जी प्रणाम, स्वागत है आपका sach bihar में और मैं हूं सुमित कुमार। अभी हम एक स्टार्टअप दिखाने वाले हैं आपको और ये मत्स्य पालन का स्टार्टअप है। इधर हम कैमरा करवा के दिखाते हैं आपको कि देखिए इस तरह से, और मछलियां ये जो तैर रही है ना, तैर नहीं रही है, मर के और ऊपर में सतह पे आ गई हैं। इसका पीछे वजह है कि bihar के दूसरे जिले से, ये गया जिला जिस मैं अभी पर रिपोर्टिंग जहाँ पे मैं कर रहा हूँ, ये गया जिला का डुमरिया प्रखंड है और यहाँ कुछ लड़के नालंदा जिला से चल के आए हैं और मत्स्य पालन जैसे चीज़ों में अपना हुनर आजमाना चाह रहे थे और कोशिश इन्होंने किया, बहुत अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट लगाई। और यहाँ पे इनकी हालात ये है कि देखिए ये नूरानी 505 जो कि एक कीटनाशक नक दवा है और बहुत ही हेवी दवा है, जितना हमने सर्च किया बेसिक तौर पे अभी गूगल पे। और इसे कल रात यहाँ पे लोगों ने, अज्ञात लोगों के द्वारा कही, अभी तक तो इनके पास अगर नाम है तो, और अगर नाम नहीं है तो देखिए किस तरह से डाला है और सारा मछली यहाँ पे मर गई है। कुछ बड़ी मछलियाँ जो है वो अभी बैठी हुई है, शायद वो कुछ देर में ऊपर आ जाए। तो ये हालात हैं जो हम लोग हमेशा बात करते हैं ना कि लोग को स्टार्टअप करना चाहिए, रोजगार करनी चाहिए अपनी। क्या लोग इस तरह के बेरोजगारी में है, sarkari Naukri के चक्कर में है, से अपने रोजगार करे, कुछ लोग और को दें, लेकिन रोजगार करेगा तो ये वाला चैप्टर भी आता है जहाँ पे लोग आपको पर्पसली परेशान करता है और कानून, पुलिस, प्रशासन कोई साथ नहीं देती। आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम आलोक कुमार हुआ, मैं नालंदा जिला का रहने वाला हूँ और मैं एएन कॉलेज से English literature से किया हुआ M.A in English literature.
हाँ। M.A किए हुए हैं आप English में।
हाँ, हम नल एएन कॉलेज से M.A किए।
अब मत्स्य पालन का कैसे उपाय आया आपको दिमाग में?
नहीं, जब हम पहले जनरल का तैयारी करते थे तो उसके बाद कभी बीपीएससी पीटी निकला तो मेंस नहीं निकलता था। कभी मेरा पी बीपीएससी 63 हो, हो, हो का पीटी हो चुका है।
तिरसठवां बीपीएससी, हाँ।
हाँ, और उसके बाद हमने दरोगा भी दो बार निकाला है, लेकिन एक बार दरोगा हुआ तो दौड़ में हम छट गए थे, लेकिन जब दोबारा दौड़ हम कंप्लीट अच्छा से किए तो फिर क्या हुआ कि मेरा मेंस में छट मेंस में रह गया, पीटी हुआ लेकिन मेंस में रह गया कि हम पूरा फोकस फिजिकल पर फोकस किए थे।
हम्म, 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 हम्म,
उसके बाद हमने सोचा कि अब इतने बड़े हो गए, 24, 25, 26 पार कर गया, तो हम लोग सोचे कि नहीं, हम लोग कुछ करना चाहिए, कब तक पिताजी पर डिपेंड रहे, तो हम लोग कुछ रोज़गार करने के लिए सोचे तो और यहीं पर रोज़गार करने के लिए हमें जब
हम्म, रोजगार करेंगे। पिछला कितना साल से ये कर रहे हैं आप लोग ये यहाँ पे मत्स्य पालन?
कोरोना के बाद हम लोग यहाँ पर आए थे।
अच्छा, अभी जो ये पूरा बड़ा तालाब देखिए उधर उस साइड का भी है, ज्यादातर मछलियां इस तालाब की मरी है।
वहाँ पर भी वहाँ पर तालाब है, वहाँ पर कल ही हम मछलियाँ डाले थे, तो वहाँ पर कम से कम आठ हज़ार जो बच्चा था लाए थे कल और उसके पास दाना लाए थे उसमें भी डाल दिया गया है।
हाँ। हम्म।
दान द, जो ये नूरानी पाँच सौ पाँच सौ पाँच है और उसमें तो सारा बच्चा मर गया और इसमें जो है आज बेचने वाले थे क्योंकि आज होली के बाद मैंने बिकता है यहाँ।
पाँच है। आज होली का दिन है, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आज होली का दिन है और सोचिए इन बेचारे के लिए होली कैसी हो गई, जिससे आज पैसा आने वाला था, जिससे आज कुछ लागत निकलता, जिससे कुछ उम्मीद था, और पूरे होली में एक व्यक्ति अपने पूरे घर परिवार छोड़ के यहाँ पे है और यही म-, मरती हुई मछलियां को देख रहा है।
तो
तो ये स्थिति है, आप क्या करेंगे, आपके पास क्या उपाय बचा है? आप
मेरे पास कोई उपाय है नहीं क्योंकि हम अपने अपने स्तर पर छोटी पूंजी लगा करके हम इसको ऊपर करना चाह रहे थे और इसके अगर पूंजी लेने के लिए मैं हम गए थे ऐसे मत्स्य विभाग में, जहाँ भी गए बैंक में गए, लोन वोन के लिए, सब्सिडी वगैरह के लिए कोई हेल्प मिला नहीं।
हम्म। नहीं मिला। हम्म।
फिर हम अपने भैया से, कुछ दोस्त से कुछ दस बीस ले करके हम खुद इस स्टार्टअप को खड़ा किए और खड़ा करने के बाद आज मतलब हम सेल करने वाले थे, लेकिन रात को ही ऐसी घटना हो गई।
हम्म।
आज खुशी का होली में मेरा तो मातम रह गया और मेरे पास इंश्योरेंस भी नहीं है कि हम इंश्योरेंस क्लेम करवाएं। हम इंश्योरेंस करवाने वाले थे, दवा ला करके दवा उसमें जो है हम सीड्स नया वाला
नया वाला, नया वाला जो सीड्स डाले थे उसमें इंश्योरेंस कराने वाले थे, अभी देखिए इंश्योरेंस हुआ भी नहीं और पूरा कांड हो गया।
हाँ नया वाला सीड्स डाल करके इंश्योरेंस करवाना चाह
तो अब आपके पास क्या विकल्प बचा है? पुलिस प्रशासन तो उस तरह से आपको साथ देने वाले है नहीं।
नहीं, हमको नहीं लगता कि हमको कोई हेल्प देगा।
तो
और देखिए आप जाकर कहीं कुछ हमारे पास तो कोई अब उपाय है नहीं कि क्या करें ना करें।
देखिए अभी हम इनसे कह रहे थे कि हौसला रखिए और कोशिश कीजिए। हम लोग हमेशा से बात करते हैं ना कि लोग पढ़ रहा है, sarkari Naukri में इतना फेलियर है, क्यों नहीं रोजगार करता। मैं अपने गांव के लोगों को या फिर और आसपास के लोगों को हमेशा से एग्जांपल देने की कोशिश किया। यहाँ पे लोकल लोग भी सोचते होंगे कि एक बाहर के डिस्ट्रिक्ट से लड़का आया है और इस तरह के रोजगार कर रहा है और यहाँ वाले खुद कुछ नहीं कर रहा है। तो एक, अ, सोचिए लोगों के लिए एग्जाम्पल भी था ये कि इस तरह से हम लोग कर सकते हैं कोशिश। लेकिन इनके साथ अगर ऐसा होता है और ऐसे किसी भी व्यक्ति के साथ होता है तो उसके पास क्या उम्मीदें होंगी, कैसे किस भरोसे करेगा जब कोई लोग साथ ही नहीं देगा। और क्या गलती रही होगी इनकी, किसी से कोई लड़ाई थी, कुछ भी हो रहा था यहाँ पे, कुछ भी वैसा?
नहीं, हम किसी से झगड़ा नहीं, कोई ये गांव से गांव से आधा किलोमीटर दूर हम लोग मेन जो है ना ये एग्रीकल्चर एरिया है, तो यहाँ पर वैसा कोई गांव भी नहीं है, लोग में कोई पड़ोस नहीं है, कोई टोला पड़ोस भी नहीं है जिससे हम झगड़ा करें।
हम्म। हम्म।
हम दिन भर वही मछली का सुबह में दाना देते थे, शाम को दाना देते थे। हम स्टार्टअप के तौर पर एक और बिजनेस शुरू किए हैं, बकरी फार्म। तो दिन भर हम खुद अकेले ही, बिना आदमी रखे हम खुद अकेले ही यहाँ बकरी दिन भर बकरी चराते हैं, शाम को उसको बंद करते हैं, फीड खिलाते हैं।
अच्छा। बकरी फार्म का यही काम है आपका?
हाँ, बकरी फार्म भी यहीं कर ले हैं, लेकिन हम अब बकरी फार्म को बकरी जो भी है उसको भी या तो हम गांव में बेच देंगे जैसे भी निकले, और यहाँ से हम बंद करने वाले हैं। हमसे ये शायद अब पैसा इन्वेस्ट करने के लिए है ही नहीं कि हम और पैसा इन्वेस्ट करें।
क्या नाम बताए थे भैया?
मेरा नाम आलोक कुमार है।
आलोक।
देखिए आलोक जी, हम तो ये समझ रहे हैं आप कितना बड़ा पोटेंशियल के साथ ये काम कर रहे थे और कोशिश आपकी कितनी है।
अभी कुछ नहीं तो मेरे पास ये दस लाख का मछली एक दिन में नुकसान हो गया है। अगर हम मतलब एक दिन में हम कमाएँगे भी तो कितना कमाएँगे? एक दिन इतना मेरे पास क्षमता नहीं है कि एक दिन में हम दस लाख गवा सकें। चाहे जो भी अगर सरकार
इन्वेस्टमेंट कितना था? दो अढ़ाई तीन लाख का होगा सबसे।
हाँ तीन लाख का दान, मेरा दाना ही कम से कम साढ़े तीन लाख का ग्लोबल का दाना खिलाते हैं, जो कि मार्केट में सबसे महँगा है। तो ग्लोबल का दाना खिलाते हैं, आप पता कर लीजिएगा सबसे महँगा है और उसके बाद मेरा ये है नतीजा।
हम जैसे एक युवा के लिए हमारे साथ एक उम्मीद टूटता हुआ, टूट गया ऑलमोस्ट उम्मीद, वैसे युवा को देखते हैं तो बहुत तकलीफ होता है कि मतलब अब क्या यहाँ पे जितना लोग यहाँ पे आके देख रहा है वो तमाशा ही देख के तो जाएगा ना, यहाँ तमाशे ना देख के जाएगा जितना लोग आवेगा।
और क्या तमाशा देखेगा सब कोई।
कितना निराशाजनक है कि मतलब यहाँ पे कोई लोग आपकी ये हमारे एरिया में या आपके एरिया में कोशिश करे आके और उसे लोग इस तरह से कर दे।
जब आए थे तो हम लोग को बहुत उम्मीद था, खुशी था, लेकिन जब ऐसे देखे घटना को देखे तो हम लोग बहुत निराश हैं और भी लोग सभी निराश हैं।
हम्म। एक आदमी बताइए कितना निराश होके यहाँ से जाएगा। और प्रशासन नहीं लेगी एक्शन, मुझे ये भरोसा है, क्योंकि जो प्रशासन का रवैया वो हमने देखा है कि क्या है। और बस आपके सामने यही कोशिश है कि दिखा दे हमें इस उम्मीद के साथ कि कुछ होने वाला है नहीं। देखिए हर किनारे में किस तरह से मछलियाँ लगी हुई है और इसे मैं नज़दीक नज़दीक से थोड़ा दिखाइए कि किस तरह से क्या हाल है। और पूरे तरह से दो तीन प्लॉट है, पूरा नुकसान है इस चीज़ का। किस तरह से कोई भी व्यक्ति अपने लेवल पे कोशिश करेगा, क्यों स्टार्टअप करेगा, ये आज बहुत बड़ा सवाल है मेरे दिमाग में भी, और जहां तक ये सूचना पहुंचेगी उनके दिमाग में भी होगा। अभी तक आप घर में बात किए हैं, घर में लोगों को सूचना दिए हैं?
नहीं, अगर घर में हम सूचना देते हैं तो होली उनके लिए मातम में बदल जाएगा, क्योंकि उनका बेटा मैंने कुछ करना चाह रहा है, कुछ कर नहीं पा रहा।
मेरा इतना कष्ट है भाई, हम दिन भर यही करते रहते हैं। आज का दिन हमको कुछ बिकता और ऐसे कर दिए लोगों ने।
चलिए हौसला रखिए लोग जी, क्या कह सकते हैं, हौसला रखने के सिवाय हम लोग कुछ कहने के लायक भी नहीं है।
हम चाहते हैं कि सरकार, जो Bihar सरकार बहुत सारी योजना निकालती है, तो वो मेरे लिए जैसे और भी हम बिजनेस स्टार्टअप किए हैं बकरी के लिए, तो जो सब्सिडी आती है, अगर कोई वैसा किन्हीं का कांटेक्ट हो तो हमको हेल्प करवाएं कम से कम सब्सिडी के लिए, क्या ताकि हम स्टार्टअप को बचाए रखें।
हम्म।
बकरी फार्म का भी है तो वो भी अगर मिल जाए हमको सब्सिडी तो उस बिजनेस को भी हम आगे बढ़ा लें। अगर इसमें भी सब्सिडी मिल जाती है तो हम नहीं कहते हमको कोई हाथ ऐसे रख के, जो सर, सरकार सुविधा दे रही है उसी को बस मुहैया करवा दे तो हम फिर से खड़ा कर सकते हैं, और नहीं तो हमसे कहाँ से होगा भाई।
कायदे से यहाँ का प्रशासन एक्शन ले, दो चार दस लोगों को उठाए, पकड़ के सोटे, उसके बाद बताएगा नाम और उसके बाद ये क्लेम हो, इन्हें मुआवजा मिलना चाहिए। इस तरह से एक व्यक्ति अगर हौसला टूटेगा ना तो ये बहुत नुकसान है बहुत लोगों के लिए, सरकार के लिए भी अल्टीमेटली नुकसान है, जो चाहती है कि हमारा युवा किसी न किसी तरह के रोजगार में आए ताकि sarkari Naukri का प्रेशर हटे, उनके लिए भी एक राजनीतिक विषय भी है। अब सोचिए इस तरह से खत्म हो जाएगा तो कैसे काम करेगा आदमी।
एक युवा होली के दिन में इस तरह से रोता भी लगते यहाँ से जाएगा कि कितना अच्छा बात है। थाना यहाँ आने से इनकार कर दिया प्राइमरी तौर पे, कहता है कि यहाँ एप्लीकेशन दे दीजिए। बताइए उनको क्या सेंटीमेंट समझ में आएगा जब आके देखना नहीं चाहते हैं साइट को? स्पॉट पे जो थाना देखना नहीं चाहेगा वो कैसे काम करेगा समझिए, उसे मतलब कुछ नहीं करना है। एक शब्द में उनका कहना था ये, अभी हमने सुना कुछ लोग बात कर रहे थे थाना पे कि क्या मुआवजा मिलेगा, एफआईआर दर्ज करा दीजिए। क्यों एफआईआर दर्ज कराएगा, छोड़ नहीं देगा। ये हालात है यहाँ का। अब क्या कहें बताइए ना। देखिए ये खड़ा खड़ा है नूरानी 505 लेके लेके क्या करे एक आदमी एकरे पी ले। अब अब जब कुछ बचा ही नहीं है तो क्या बचा है, एकरे में कुछ दवाई बचल है अभी। अब बताइए ना, इस इस दवा इस, मतलब मछली को बेच भी नहीं सकते क्योंकि अब ये आदमी के लिए भी खतरनाक है। पूरा खत्म है ये इनका पूरा बिजनेस, जो कुछ भी आ जाता वो भी खत्म है, आगे का आता वो भी खत्म है। बाकी आप अपनी राय दीजिए, कमेंट करिए, और बाकी इनको जितना मदद क्या हो पाती है हम लोग देख रहे हैं कि कोशिश कर रहे हैं कि इन्हें प्रशासन कम से कम एक्शन ले, लेकिन प्रशासन उस नींद में है कि होली बाद आएंगे। होली बाद यहाँ पे क्या बचा होगा?
अगर मत्स्य विभाग से अगर मत्स्य विभाग से किसी भी प्रकार का हेल्प मिल सकता है तो हम शायद स्टार्टअप को बचा रखेंगे, नहीं तो मेरा जो पूंजी इन्वेस्टमेंट किए थे जो आने वाला था वही मेरा चला गया।
हम्म, हम्म, हम्म,
मतलब जो हम जिनसे जिनसे पैसा भी लिए हैं वो शायद कैसे दे पाएंगे वो हम ही जानते हैं। तो मत्स्य विभाग अगर हमको हेल्प करती है कि इसको बचाए रखने के लिए तो हमको प्रोवाइड करे, जैसे प्रोवाइड करे, सब्सिडी दे, सहायता दे या फिर लोन दे, जैसे वो वो सहायता करे, करना चाहे तो करे, नहीं तो स्टार्टअप तो फिर कैसे हम आगे बढ़ाएंगे? पैसा रहेगा तभी तो आगे बढ़ाएंगे।
चलिए तो देखिए आपके आपके हिस्से ये पूरे चीज़ें छोड़ जाते हैं हम कि आपकी राय क्या है कमेंट बताइएगा, और यहाँ की प्रशासन क्या करती है इन चीज़ों को। और बिहार के जितने भी युवा देख रहे होंगे, देखिए जब आप स्टार्टअप शुरू करेंगे तो आपके चैप्टर में ये भी आएगा, जो कठिन सवाल होगा उससे आपको निकलना होगा। आप उस दिन सोचना होगा, आप सोचिए ना कि तमाम सवालों के बीच में ये सवाल भी कि कोई आपका नुकसान कर जाएगा, ये भी होना चाहिए। बाकी अपनी राय दीजिए।